Hello friends, welcome to SkillBuzz. अगर मैं डे टू डे लाइफ में बात करूं तो हम इतने सारे ब्रांड्स को देखते हैं, इतने सारे डिफरेंट डिफरेंट लोगो देखते हैं जो हमारी डेली लाइफ का पार्ट बन चुके हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोगोज हैं जिनके पीछे की हिडन स्टोरीज, जो हिडन मीनिंग्स हैं, वो हमें नहीं पता। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं कुछ ऐसे बेस्ट लोगो जिनके पीछे की स्टोरी आप सुनोगे तो आपको बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लगने वाला है एंड आपको डे टू डे लाइफ में उस ब्रांड को देखने के बाद भी, उस लोगो को देखने के बाद भी शायद उस स्टोरी के बारे में नहीं पता होगा। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से बहुत सारे ब्रांड्स के बारे में इस वीडियो में सीखेंगे। My name is Saurabh, let's start. Start करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि ऐसे जितने भी इंपॉर्टेंट रेलिवेंट वीडियोस हैं वो आपको डेली बेसिस पे मिलती रहें। इंस्टाग्राम पे हमारा चैनल है SkillBuzz ऑफिशियल, इसको फॉलो कर लेना है। डेली बेसिस पे बहुत ही रेलिवेंट कंटेंट आता रहता है। अगर मैं बात करूं SkillBuzz प्लेटफॉर्म की, तो हमारा प्लेटफॉर्म आपको स्किल बेस्ड ट्रेनिंग कराता है, मतलब आपको एक पर्टिकुलर थीम, एक पर्टिकुलर टॉपिक, एक पर्टिकुलर डोमेन में एक्सपर्ट बना देता है। हमारे पास बहुत सारे courses हैं, लेकिन लिमिटेड टाइम के लिए हमने अपना फर्स्ट कोर्स जो है वो सबके लिए फ्री किया हुआ है, रिज्यूमे एंड इंटरव्यू ट्रेनिंग। इस कोर्स में आपको वीडियोस मिलती हैं, आपको लेक्चर्स मिलते हैं, आपको ई बुक्स मिलती हैं, सैंपल रिज्यूमे मिलता है, जिसके बाद आप एक परफेक्ट रिज्यूमे एंड कोई भी इंटरव्यू क्रैक कर सकते हो। तो ये थोड़े टाइम के लिए फ्री है, तो अगर आप एनरोल करना चाहते हो हमारी वेबसाइट पर जा सकते हो skillbuzz.in पे, या फिर हमारी एंड्रॉइड एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो SkillBuzz, जिसके बाद आप इस कोर्स में एनरोल कर लोगे। इसके अलावा बहुत सारे और courses है, Excel, business communication, Photoshop, Microsoft PowerPoint, WordPress development, ethical hacking, Microsoft Word. इन courses में बहुत ही ज्यादा अमेजिंग कंटेंट आपको मिलता है एंड आपके करियर अपॉर्चुनिटीज इंक्रीज होती चली जाती हैं। सारे courses में आपको डेमो लेक्चर्स मिलता है, कोर्स करिकुलम मिलता है, तो आप वेबसाइट पे जाओ, एक्सप्लोर करो, कोई कोर्स आपको अच्छा लगता है आप उसमें एनरोल कर सकते हो। इन कोर्स में आपको वीडियोस मिलते हैं एंड वीडियोस के साथ आपको हैंड्स ऑन प्रोजेक्ट मिलते हैं, मतलब हर एक टॉपिक पे आपको डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज मिलती है ताकि जो भी लर्निंग आप वीडियो से कर रहे हो उसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन भी आप सीख पाओ। एंड इसके साथ आपका एक फाइनल क्विज होता है जिसके बाद आप हो जाते हो सर्टिफाई, जिस सर्टिफिकेशन को आप यूज कर सकते हो अपने रिज्यूमे में, अपने इंटर्नशिप एप्लीकेशन में, अपने किसी इंटरव्यू में, एंड वहां पे आपको एक एज मिल जाएगा। तो skillbuzz.in पे जाओ। एंड बेस्ट पार्ट ये है कि अभी हमारा एक डिस्काउंट कोड चल रहा है अपग्रेड हंड्रेड, जिसको अगर आप अप्लाई करोगे तो हर कोर्स में आपको बहुत ही अमेजिंग डिस्काउंट्स मिल जाएंगे। तो लेट्स बिगिन नाउ. तो भाई अगर हमें एंटरप्रेन्योर बनना है, अगर हम चाहते हैं हमारा स्टार्टअप हो, तो जरूरी हम उसी एंगल से सोचें। कोई भी नई कंपनी होती है, कोई भी पुरानी कंपनी होती है, उसकी पहली चीज जो नोटिस होती है वो है उसका लोगो एंड उस कंपनी का नाम क्या है। तो आज इनके पीछे कुछ स्टोरीज देखते हैं जो आपको काफी ज्यादा नॉलेज देंगे। तो ये जो आपके सामने लोगो है, ये लोगो है बास्किन रॉबिन का। भाई आइसक्रीम पार्लर है, हम सबको पता है, बट इस लोगो में इंटरेस्टिंग चीज क्या है? तो अगर आप लोगो के इंटरेस्टिंग चीज देखोगे तो बीच में आपको ये 31 दिख रहा होगा। तो ये 31 रिप्रेजेंट कर रहा है कि बास्किन रॉबिन में आप कभी भी जाओगे तो उसके बाद 31 फ्लेवर्स की आइसक्रीम होगी, मतलब 30 तो नॉर्मल फ्लेवर्स होंगे मंथ के 30 डेज के लिए, एंड एक फ्लेवर होगा जो होगा फ्लेवर ऑफ द मंथ। तो यहां से आपको पता चला कि कितना इंटरेस्टिंग लोगो इनका बना है। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो आपने सोनी वायो, वायो के आपने लैपटॉप यूज करे होंगे, बट इसके लोगो के पीछे की कहानी आपको नहीं पता होगी। तो अगर मैं इस लोगो को ध्यान से देखूं, जो ये पोर्शन है इस लोगो का, तो ये लोगो जो है टू पार्ट्स में आपका डिवाइड होता है। कैसे? एक तो इतना पोर्शन एंड ये इतना पोर्शन। तो अगर आप इसको ध्यान से नोटिस करो तो this is nothing but analogue signal. भाई एनालॉग सिग्नल इसी तरह से दिखता है एंड ये दोनों क्या है? ये दोनों है बाइनरी नंबर्स। बाइनरी नंबर्स वन और जीरो होते हैं और यही दो चीजें चाहिए होती हैं जब आपको कोई सिस्टम रन करना होता है या फिर कोई कैलकुलेशंस करनी होती है। तो बहुत ही सोचा समझा ये आपका लोगो है। एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट रेलिवेंट वीडियोस आपको मिलती रहे एंड बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि ऐसी यूजफुल वीडियोस आपके सामने हमेशा प्रेजेंट हो। उसके बाद हम देख रहे हैं इस समय दुनिया की जो सबसे बड़ी कंपनी में से एक है अमेजॉन कंपनी का लोगो। तो अगर आप अमेजॉन कंपनी के लोगो को ध्यान से स्टडी करोगे तो ये लोगो का जो एरो है वो ए से जेड तक जा रहा है। मतलब अमेजॉन आपको बताना चाह रहा है कि हमारे स्टोर पे आपको ए टू जेड सारी की सारी चीजें मिल जाएंगी एंड वो भी कस्टमर सेटिस्फैक्शन के साथ। अगर आप ये नोटिस करो this is nothing but a smile, तो ये आपको बता रहा है जब आप अमेजॉन से शॉपिंग करोगे तो आप स्माइल करोगे, मतलब आप सेटिस्फाई रहोगे। तो इस लोगो के पीछे की ये कहानी है। इसके बाद अगर हम लोगो देखें तो ये लोगो आपके सामने आ रहा है टोयोटा का लोगो। भाई टोयोटा जो ब्रांड है, गाड़ी का बहुत बड़ा ब्रांड है, इसका लोगो आपने इस तरह का नोटिस किया होगा। इस लोगो का इंटरेस्टिंग पार्ट क्या है कि इसके लोगो में इनका हर एक अल्फाबेट आता है। तो T O Y O T and A, तो सारे के सारे अल्फाबेट एक ही लोगो में इन्होंने प्रेजेंट करे हैं, शो करे हैं और बहुत ही ब्यूटीफुली क्राफ्ट करा है अपना लोगो। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूं तो ये लोगो किसका है? ये लोगो है यूनिलीवर का लोगो। अगर आप अपने घर में देखोगे तो भाई बहुत सारे प्रोडक्ट्स आप एच यू एल यूनिलीवर के यूज करते हो, चाहे ऑयल हो, शैम्पू हो, सोप हो, टूथपेस्ट हो। तो ये जो इनका लोगो है क्या रिप्रेजेंट करता है? अगर आप इस लोगो को अंदर स्टडी करोगे तो बहुत सारी चीजें इसमें बनी हुई है। इसमें डव बना हुआ है, प्लांट बने हुए हैं, सन बने हुए हैं, लिप्स बने हुए हैं। तो आपको यूनिलीवर बता रहा है इन सब लोगों के जरिए कि हमारे पास आपके लाइफ में यूज होने वाले हर एक ब्रांड के लिए, हर एक प्रोडक्ट के लिए कुछ ना कुछ अवेलेबल है। तो इस लोगो में जितनी भी चीजें बनी हुई हैं वो सारी वो चीजें जो डे टू डे लाइफ में हमें चाहिए होती है उसका यूज होता है, और जो यूनिलीवर के प्रोडक्ट्स आते हैं उनके लोगोस को ये रिप्रेजेंट करता है। जैसे डव का लोगो हो गया, देन अगर आपको ये लिप्स का लोगो दिखा रहा है इसका मतलब लिप केयर से कुछ रिलेटेड है, सोप से रिलेटेड कुछ चीजें होंगी। तो बहुत ही इंटरेस्टिंगली इन्होंने यू भी बना दिया जो यूनिलीवर को रिप्रेजेंट करता है, और इसके अंदर ये जो छोटी छोटी चीजें बना दी उससे डे टू डे लाइफ की चीजें को रिप्रेजेंट करता है। मतलब आपको ये बताना चाहता है कि हमारे पास डे टू डे लाइफ की हर चीज प्रेजेंट है। इसके बाद सन माइक्रोसॉफ्ट का सिस्टम, सन माइक्रोसॉफ्ट सिस्टम का जो लोगो है वो लोगो बहुत ही अच्छे से बना हुआ है, क्योंकि चारों डायरेक्शन में आप सन लिख सकते हो। आप ऐसे भी सन लिख सकते हो, ऐसे भी सन लिख सकते हो, ऐसे भी सन लिख सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो, मतलब ये ब्रांड आपको बताना चाह रहा है हम हर डायरेक्शन में प्रेजेंट है, हम हर तरफ प्रेजेंट है, हम ओमनी प्रेजेंट है। तो ये इस लोगो का रिप्रेजेंटेशन है। इसके बाद अगर हम देखें तो हमारे सामने एक बहुत ही बड़ा लोगो है ऑडी का। भाई one of the most reputed brand है गाड़ी की दुनिया में। तो लोगो जो इसका है फोर सर्कल्स होते हैं। तो कभी मैं आपसे पूछूं इसमें फोर सर्कल क्यों होते हैं, तो हमने इस पे गौर नहीं करा, बट जब हम इसको स्टडी करते हैं तो हमें पता चलता है फोर सर्कल रिप्रेजेंट करता है फोर कंपनीज को। मतलब ऑडी कंपनी चार कंपनियों का मर्जर है और एक सर्कल एक कंपनी को रिप्रेजेंट करता है। जैसे ये कंपनी है ऑडी, ये कंपनी है डीकेडब्ल्यू, ये कंपनी है हॉर्च, देन ये कंपनी आपकी वेंडर। तो चारों कंपनी का जब मर्जर हुआ तो एक कंपनी रह गई ऑडी, एंड चारों सर्कल एक एक कंपनी जो उसकी मर्जर में थी उसको ये रिप्रेजेंट करता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे सामने लोगो है एडिडास का। एडिडास के लोगों के पीछे बड़े इंटरेस्टिंग कहानी है। इसका अगर आप नाम देखोगे तो आपको नाम को दो पार्ट में डिवाइड करना है, एडिडास। तो अगर आप इसका फाउंडर देखोगे उसका नाम था एडोल्फ डेजलर। तो एडोल्फ का जो निकनेम था वो एडी था, तो एडी इसने यहां से पिक करा और आपके सरनेम से इसने डैश पिक करा, तो इसका ब्रांड बन गया एडिडास। तो इस तरह इसका नाम फॉर्म हुआ और ये ब्रांड आपका एस्टेब्लिश हुआ। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको बताता हूं, एडोल्फ डेजलर का ही ब्रदर था रुडोल्फ डेजलर। तो रुडोल्फ डेजलर जो था उसने जो अपना ब्रांड सेटअप किया था वो करा था रूडा, जिसको आज की डेट में आप जानते हो प्यूमा के नाम से। तो एडिडास और प्यूमा जो दो इतने बड़े बड़े ब्रांड्स हैं वो दो भाइयों के ब्रांड्स हैं जिन्होंने ये स्टार्ट किया था। इसके बाद अगर हम देखें तो हमारे सामने फेडेक्स लोगो। भाई फेडेक्स का जो लोगो है उसका अगर आप नेगेटिव स्पेस देखोगे, ये वाला स्पेस, भाई ये स्पेस रिप्रेजेंट करता है एक एरो को। मतलब फेडेक्स आपको बताना चाह रहा है आप हमें जो भी प्रोडक्ट दे रहे हो उसे हम मिनिमम टाइम में सही डायरेक्शन में पहुंचा रहे हो, और यही तो फेडेक्स का काम होता है। इसके बाद अगर हम देखें तो हमारे सामने फेसबुक है। कभी आपने नोटिस किया कि फेसबुक ब्लू कलर का ही क्यों होता है, कोई और कलर क्यों नहीं था? इसके पीछे बड़ी इंटरेस्टिंग रीजनिंग है कि जो फेसबुक का फाउंडर है मार्क जकरबर्ग, वो कलर ब्लाइंड है, उसको सारे कलर नहीं दिखते, सिर्फ एक ही कलर है जो सही से दिखता है, वो है ब्लू कलर। तो जब इन्होंने फेसबुक बनाया तो इन्होंने सोचा होगा कम से कम मुझे तो सही से दिखे, क्योंकि बाकी कलर तो मुझे सही से नहीं दिखते, because Mark Zuckerberg is colour blind. तो ये मैंने आपको कुछ इंटरेस्टिंग लोगोस बताए हैं। आई होप आपको यहाँ पे कुछ नया वैल्यू मिला है, नए एंगल से आपने सोचना स्टार्ट किया है। एंटरप्रेन्योर, नई कंपनीज, नए स्टार्टअप का क्या थॉट प्रोसेस होता है, क्या हिडन मीनिंग्स होते हैं, क्या सीक्रेट्स होते हैं, वो सब आपने सीखे। इसके अलावा अगर आपको कोई इंटरेस्टिंग लोगो पता है जिसके पीछे की स्टोरी आपको पता है तो नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, देखते हैं सबसे ज्यादा किसको पता है डिफरेंट डिफरेंट लोगोस के बारे में। So thank you so much, take care, all the best.